जब धैर्य अपनी चरम सीमा पार कर जाता है, तब निश्चित ही वह विद्रोह का रूप ले लेता है। इज्जत बहुत महंगी चीज है, आप इसकी उम्मीद सबसे नहीं लगा सकते। मोहब्बत और नौकरी दोनों एक जैसी होती है। आदमी करता रहेगा, रोता रहेगा, पर छोड़ेगा नहीं। जो लोग दर्द को समझते हैं, वे लोग किसी के दर्द की वजह नहीं बनते। ना कुछ खोने का डर हो, ना कुछ पाने की चाह, ऐसे आप होकर तो देखो, आसान हो जाएगी जिंदगी की राह। किसी ने क्या खूब लिखा है, ऐ जिंदगी यह तेरी खरोचे हैं मुझ पर, या फिर तू मुझे तराशने की कोशिश में है। हर बात पर जब छलकने लगे आंखों से आंसू, तो समझना मजबूत बनने की जिद में टूट रहा है कोई धीरे धीरे। कुछ हार गई तकदीर, कुछ टूट गए सपने, कुछ गैरों ने लूटा, कुछ भूल गए अपने। सच्ची मोहब्बत अक्सर उन लोगों से ही होती है जो नसीब में नहीं होते। जब भी आप किसी की मदद करने की स्थिति में हो तो उसकी मदद अवश्य कीजिए, क्योंकि ईश्वर आपके माध्यम से किसी की प्रार्थना का जवाब दे रहे होते हैं। जरूरी नहीं कि बीमार होने की वजह बीमारी ही हो, कुछ लोग तो दूसरों की खुशियां देखकर भी बीमार हो जाते हैं। जिंदगी में दो तरह के दोस्त जरूर बनाएं, एक कृष्ण के जैसे जो लड़े नहीं फिर भी आपकी जीत पक्की कर दे, और दूसरा कर्ण की तरह जो हार सामने हो फिर भी आपका साथ ना छोड़े। जीवन में महत्वपूर्ण यह नहीं कि आपकी उम्र क्या है, बल्कि महत्वपूर्ण यह है कि सोच आप किस उम्र की रखते हैं। झुकी हुई गर्दन से यदि मोबाइल में अजनबी रिश्ते जुड़ सकते हैं तो हकीकत के रिश्तों में गर्दन झुका लेने में क्या हर्ज है। संस्कार और संक्रमण दोनों एक ही व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलते हैं। संस्कार मानव सभ्यता की स्थापना करते हैं, जबकि संक्रमण मानव सभ्यता का विनाश करता है। इसलिए संक्रमण को रोकिए और संस्कार को फैलाइए। ऐसे ही शानदार वीडियो के लिए आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। आपको आज का यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। जल्द मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।